नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही जबरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। अगर आपके भी घर में पैसों की तंगी है, पैसों की कमी से आप परेशान हैं, आपके घर में आपको लगता है कि बरकत नहीं हो रही है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको शाम के समय करने वाला एक ऐसा उपाय बताने वाले हैं जिसे करने के बाद आपको पैसों की समस्या कभी भी नहीं सताएगी। बस आपको ये वीडियो अंत तक देखनी है और इस वीडियो में बताए गए उपायों को ठीक ढंग से सही तरीके से करना है। इसके लिए जरूरी है कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें और आप सभी उपायों को सही तरीके से करें। दोस्तों, हर व्यक्ति सुख सुविधाओं से भरा जीवन जीना चाहता है। इंसान अपनी जरूरतों और ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए दिन रात मेहनत भी करता है। हालांकि कई बार व्यक्ति को अपने कर्म के अनुरूप फल की प्राप्ति नहीं होती है। ऐसे में शास्त्रों में धन और तरक्की से जुड़े शास्त्रों के कुछ उपाय ऐसे बताए गए हैं जिन्हें आप टोटके भी कह सकते हैं, जिन्हें करने के बाद व्यक्ति के सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। मनचाहा धन कमाने की इच्छा पूरी होती है और कर्म के अनुसार मिलने वाला फल भी कई गुना होकर के मिलता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे ही उपाय के बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली, जय माता दी या किसी भगवान का नाम नहीं लिखा है तो एक बार आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि एक बार कमेंट बॉक्स में किसी भी भगवान का नाम एक बार अवश्य लिख दें, क्योंकि दोस्तों सभी देवी देवताओं की कृपा प्राप्त करना ही हमारा लक्ष्य है। सभी देवी देवताओं की जब कृपा प्राप्त होती है तभी हमारी सभी मनोकामनाएं भी पूरी होती हैं। ऐसे में भगवान का नाम लिखना तो बहुत ही शुभ बात है, अच्छी आदत भी है। इसीलिए आप भगवान का नाम जपते रहें और एक बार कमेंट बॉक्स में भी अवश्य लिख दें ताकि हमें भी पता चले कि आप भगवान को कितना याद करते हैं। दोस्तों, मान्यता है कि यदि आप कुछ खास उपाय या फिर टोटकों को करते हैं तो आपको धन के साथ साथ तरक्की मिलने के योग बनने लगते हैं। तो आइए जानते हैं इन खास उपायों के बारे में जिसको अपनाकर आपकी किस्मत ही बदल जाएगी। शाम के समय जब सूर्यास्त हो जाए तो पीपल के पेड़ के नीचे आपको एक चौमुखा दीपक अवश्य जलाना चाहिए। धन संपत्ति में बरकत होती है। मान्यता है कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी बहुत ही शीघ्र प्रसन्न हो जाती हैं और धन लाभ का योग बन जाता है। जिस भी दिन आप चाहें ये उपाय कर सकते हैं। इसके अलावा आप जिस दिन भी चाहें, जिस दिन भी आप ये उपाय कर रहे हो, उस दिन आप अपने घर के सभी सदस्यों के माथे पर चंदन अवश्य लगाएं। मान्यता है कि ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा उन सभी सदस्यों पर बरसने लगती है जिनके माथे पर चंदन लगा होता है। इसके अलावा आप थोड़े से आटे की कुछ गोलियां बना लें और इन गोलियों को मछलियों को खिला दें। मछलियों को यह आटे की गोलियाँ खिलाना अत्यंत शुभ माना जाता है। कहते हैं कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है और माता लक्ष्मी घर में सदैव ही स्थायी वास करती हैं और घर में धन धान्य की कभी भी कमी नहीं रहती है। शाम के समय गाय के घी से दो दीपक जला करके अपने घर के मुख्य दरवाजे के दोनों ओर, दाहिने और बाहिने ओर उस दीपक को जलाकर छोड़ दें और माता लक्ष्मी से अपने घर में पधारने की और आपके ऊपर कृपा बरसाने की प्रार्थना करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी का प्रवेश आपके घर में होता है और हमेशा ही आपके ऊपर अपनी कृपा बरसाते हैं। शाम के समय किसी भी शिव मंदिर में गौरी शंकर रुद्राक्ष को चढ़ा देने से घर में माँ लक्ष्मी का आगमन अवश्य होता है। कहते हैं कि शाम को पीपल के पत्ते पर अपनी मन की इच्छा को लिखकर अगर आप नदी के बहते हुए जल में प्रभावित कर देते हैं तो आपकी मनोकामना बहुत ही शीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी कुछ उपाय जिन्हें आपको सूर्यास्त के बाद यानी शाम के समय करना है, जिन्हें करने मात्र से आपके जीवन की सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। सुख समृद्धि का आगमन होता है और सुख समृद्धि के आगमन के साथ ही पूरे परिवार की तरक्की होती है और घर में हमेशा ही बरकत का माहौल बना रहता है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त वीडियोज़ जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो दोस्तों, कमेंट बॉक्स में एक बार अवश्य लिख दें, जय बजरंगबली।